गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें चैनल को और डेली नोटिफिकेशन के लिए क्लिक करें बेल आइकन पर।
फिर तो रोवेगी। ले।
क्या आपने ऐसे फर्टिलाइज़र के बारे में सुना है जो पौधों को ग्रोथ को बूस्ट करता है और आपके जो फ्लावर प्लांट है उनके कलर को मेंटेन करता है? फूलों और सब्जियों में यूज़ करने से जो फूल खिलने से पहले गिर जाते हैं उनको गिरने से रोकता है और फल बड़ा होने से पहले गिर जाते हैं, फल नहीं बन पाते, झड़ जाते हैं, उनको आ, सही करता है, गिरने नहीं देता। जी हाँ, मैं आज आपको एक ऐसे ही फर्टिलाइज़र के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, वहां से आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। तो दोस्तों, मेरा नाम है राकेश और आप बने हुए हैं अपने यूट्यूब चैनल Awesome Garden पर। तो दोस्तों, इसके बारे में आपको जानकारी देता हूं। दोस्तों, ये एक दानेदार खाद है, आ, इसको जाइम बोलते हैं। जाइम के अंदर अमीनो एसिड 12% होता है, ब्रासिलोनाइड 12% और ह्यूमिक एसिड छः परसेंट होता है और बाकी का इसके अंदर कार्बन पाया जाता है और भी बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट इसके अंदर होते हैं। तो दोस्तों, ये प्लांट्स की ग्रोथ के लिए क्या-क्या काम करता है वो मैं आपको बताऊंगा। यह एक दानेदार मिश्रण है। पौधों की जो मूल जड़ होते हैं, सफेद जड़, उसको बढ़ाने में मदद करता है। मतलब जब आपका प्लांट है उसको आ, वो अगर रोकिंग करता है तो वो रोकिंग नहीं करेगा, क्योंकि उसकी जो मेन जड़ होती है जो प्लांट को सपोर्ट देती है उसको ये बढ़ाता है। जो सहायक जड़ें होती हैं, छोटी-छोटी बारीक जड़ें होती हैं जो खाने, जो प्लांट तक खाना पहुंचाती हैं, उसका नई जड़ों का निर्माण करती है। मतलब अगर प्लांट में नई जड़ें बनेगी तो अपना प्लांट जो है वो ज़्यादा ग्रोथ करेगा। पौधों की जो प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस जो सिंथेसिस जो क्रिया करते हैं प्लांट सनलाइट के साथ मिलकर, उसको ये बढ़ाता है।
और जो मजबूत कोशिकाएं होती हैं उनका निर्माण करता है, जिससे पौधों में पोषक तत्वों को ग्रहण करने की शक्ति बढ़ जाती है। पौधों में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। पौधों में फल फूल अधिक मात्रा में आते हैं। फूलों का झड़ना व फलों का गिरना रुक जाता है। यह भूमि में उपजाऊपन को बढ़ाता है, मिट्टी को भुरभुरी बनाता है, मिट्टी ज़्यादा कड़क नहीं रहती, जिससे जो मृदा उपजाऊपन है वो बढ़ जाता है, मतलब मिट्टी का उपजाऊपन बढ़ जाता है, जिसमें मिट्टी मृदा वायु उपयुक्त रहती है, मतलब मिट्टी में हवा भी रहेगी जो कि प्लांट की रूट्स को चाहिए। और दोस्तों ये मिट्टी के पीएच मान को एक जगह स्थिर रखता है, मतलब पीएच मान कम ज़्यादा होगा तो जो आपके एसिड लविंग प्लांट होंगे उनके लिए भी खराब है, और जो एल्काइन सोइल जिनको पसंद है वो उन प्लांट के लिए भी ये हानिकारक होता है। अगर पीएच मान ऊपर नीचे होता रहे तो उसको एक जगह स्थिर करता है। और दोस्तों मिट्टी का कटाव को रोकता है अगर ये खेतों में यूज किया जाए तो। दोस्तों फलस्वरूप मृदा उपजाऊ फसल उत्पादन को बढ़ाता है। और जो आपके प्लांट है, आपका अगर घर घर में लगा रहे हैं पोट में, तो उनकी ग्रोथ को भी ये फास्ट करता है। इसका प्रयोग दोस्तों गन्ने में, अंगूर, आम, चीकू, प्याज, बैंगन, मिर्च, टमाटर, गेहूं, धान, मूंगफली आदि सभी प्रकार की फसलों, सब्जियों, बगीचों, फूलों के पौधों में सभी में इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। ये ऑलराउंडर फर्टिलाइजर है और इसमें नाइट्रोजन बिल्कुल नहीं होती, मतलब ये आपसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी डल जाता है, इसके पाँच सात दाने ज़्यादा हो जाते हैं तो आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि ये इसके अंदर नाइट्रोजन नहीं है जो आपके प्लांट को डेड करे या फिर उसमें आ, उसको प्लांट को बर्न कर सके, वो इसके चीज अंदर चीज़ नहीं होती। तो दोस्तों वैसे तो ये केमिकल बेस्ड फर्टिलाइजर है, लेकिन आ, काम ये ऑर्गेनिक की तरह ही करता है, मतलब हार्मफुल नहीं है, काफ़ी अच्छा फर्टिलाइजर है। ये आप कितना डाल सकते हैं, आप इतना लीजिए, इसके अंदर आप 20 से 25 दाने ले लीजिए और एक पॉट के अंदर गुड़ाई करके आप उसके अंदर डाल दीजिए, तो ये अपना काम स्टार्ट कर देगा। तो ये थी दोस्तों जाइम के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो मैंने अपनी तरफ से आपको पूरा देने की कोशिश की है। आप अगर आपने फूलों के पौधों में इसको लगाते हैं, इसको डालते हैं, तो जो फूलों का जो कलर होगा वो भी अच्छा आएगा और प्लांट की ग्रोथ जो है वो भी बढ़ जाएगी, जल्दी प्लांट बढ़ेगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ सोशल मीडिया पर। शेयर करना भी जरूरी है, क्योंकि अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो औरों को पता कैसे चलेगा।
तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियो प्लांट से रिलेटेड गार्डनिंग से रिलेटेड मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।